पहले तो जो रेलवे का बजट पेश किया हमारे रेल मंत्री जी ने उनका अभिनन्दन करना जैसा है 400 नई गाड़ियां ट्रेंज जो वंदे भारत के अंतरगत जो पूरे देश में शुरू करनी जो बजट में प्रावधान लाया गया है उसका पहले अभिनन्दन करने जैसा है तो मैं आपसे मांग करूँगी कि विधर्व में महाराष्ट्र में अमरावती एक ऐसा शेत्र है जो डेवलेप्मेंट में बहुत कोशिश कर रहा है कि हम बहुत आगे तक पहुंचें नाकपूर के बाद पर कही ना कहीं बहुत सारी समस्याओं का सामना हम कर रहे है तो मैं आपसे मांग करूँगी बंदे भारत के माध्यम से जो नई ट्रेने पुरे देश भर में शुरू होनी है उसका लाव हमारी अमरावती के डिस्टिक को भी हो क्योंकि दो-दो स्टेशन जहां पर जिस शेत्र में उपलब्द है तो उसी तरीके की भी सुविदाएं हमारे शेत्र के लोगों को हो यहाँ से मैं मांग करती हूँ रेलवे वैगन कार खाना जो फैक्टरी है जो रिपेरिंग कार खाना हमारे अमरावती में जो बन रहा है पिछली बार आपके समक्ष मेंने इसकी कम्प्लेन भी की थी कुछ कामों में इसकी quality चेक होनी चाहिए, third party audit होना चाहिए, quality चेक होनी चाहिए अब सर में 10 दिन पहले जब वहां गई तो बार-बार वो तारीक पे तारीक दे रहे हैं कि next month हम ये काम पूरा करेंगे, उसके अगले मेने ये पूरा काम करेंगे पर वो हर बार railway board से उने 9 मेने की तारीक के आगे extension मिल जाता है अब जब मैं पिछली बार गई तो electrician के department ने बहुत बड़ा काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है मैं आप से विननती करूँगी, जल्द से जल्द उसका काम पूरा किया जाए जिससे हमारे शेत्रों को, department को और पूरी repairing workshop को उसका lab मिलना चाहिए विधर्प के और महराश्टर की train की और उसके साथ में सर बनेरा railway station बहुत British कालीन station है हमारे अमरावती जिल्ले में और वहाँ पर beautification के लिए जब पहले DRM सर थे उनसे हमने डिमान की थी आपसे भी सर मैंने निवेदन किया है कि उसके beautification के लिए उसे सुन्दर बनाने के लिए हमें British कालीन station है पर वहाँ पर आज भी lifts का काम शुरू होके बंद पड़ा है बहुत दिनों से उसका काम पूरा करना चाहिए क्योंकि बुजूर्ग लोग जब भी travel करते हैं यहां से दूसरे platform में जाने के लिए उन्हें बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो उसके लिए आपने कुछ बजट में अगर प्रवधान करके beautification बहुत चोटी सी चीज है सर उसमें अगर प्रवधान किया बढ़नेरा station को तो बहुत सारी चीज़ें हल हो सकती है बुजूर्गों को बहुत जादा ease वो station के दौरा उनको सेवा मिल सकेगी और हमारी अकोला अकोट railway दूलगान डपका तेलाई railway station जो ये मेलगाट का बहुत बड़ा पुराना station था वहाँ से गाड़ियां चलती थी उसे ब्रॉडगेज करने की योजना एक अप्रोच की गई थी पर महराश्टर गवर्मेंट में जब से ये ठाकरे सरकार हमारी है मैं आप से विननती करूंगी प्यूज गोल साहब थे उनसे में continue इस चीज का follow up लेती गई कि हमारे मेलगाट से सिर्फ एक railway track है जिसका broad gauge करना है उसकी सब चीजें complete हो गई है सेंटर से उसकी inquiry हो गई है 15 वर्षों से railway department उसके काम कर रहा है जब सब चीजें पुरी हो जाती है तो state government उसमें लाके वो ना मानने कर रही है पर मैं आप से विननती करूंगी इसके बीच में बैट कर आप लोग इसे solve करने का प्रैतन कीजे और मेरी mail card से मेरे schedule tribe area से आदिवासी शेत्र से ये train दूसरी जगा move now उसका काम वो ही broad gauge की तरह उस शेत्र में हो और उनका लाप हमारे आदिवासी भाईयों को मिलना चाहिए हमारी ब्रिटीश कालीन शकुंतला railway train है सर हमारे गाड़ी जो अचलपूर यातमाल, मुर्तिजापूर, दरियापूर ये जो broad gauge करने के लिए हमने प्रस्ताओ दिये, बहुत सारे दिक्कतों का सामने railway department उस दोरान कर रही थी हमारी continue मांग थी अगर आप broad gauge नहीं कर पा रहे हैं तो at least जो trains हमारी किसानों को सुविदा देने के लिए हर station to station जाती थी उनकी जान बनी थी हमारी ये शकुंतला गाड़ी, ये train आपसे मैं विनन्थी करूँगी जिस भी परिस्तिती में ये train है उस परिस्तिती में इसे वापस शुरू किया जाए, जिससे हमारे किसानों को बहुत बड़ा फायदा और लाब मिल चकेगा, क्योंकि ये हमारे जिलों की ऐसी division headquarter है और ये पूरे डिस्टिकों को जोडने का काम हमारी ये शकुंतला ट्रेन करती है मैं आपसे विनन्थी करूँगी सर और हमारी पूना अमरावती एक्स्प्रेस जो गाड़ी है ये कोवीड के दोरान उसे बंद किया गया बहुत सारे हमारे बच्चे आईटी के अंदर बहुत सारे जॉब्स के कारण सब पूना में बहुत जादा स्टूडेंट पढ़ने भी जाते हैं जॉब्स करने जाते हैं ये पूना ट्रेन के लिए हमें अठ्रा गेंटे घूम के जाना पड़ता है मैं आपसे विनंथी करूँगी वीकली तीन दिन हमें ड्रेक गाड़ी पूना के लिए ट्रेन दी जाए जिससे ये लोगों को ये वर्गों को हम मदद कर पाएं और सुविधा हमारे शेत्र को मिल पाए सर अमरावती नर्खेड महाराष्ट्र रेलवे मारगे की जो रिद्दपूर हमारा तीर्थ शेत्र है मानभाव पंतों का बहुत सारी बार बहुत अलग-अलग शेत्रे से हमारे गडकरी साहिब ने इसका फॉल अप ले रहे हमारे आजू-बाजू कि जितने भी महाराष्ट्र के MPs हैं वो सभी इस चीज का फॉल अप ले रहे हैं वहाँ पर खुद महनत करके 400 मीटर का प्लाटफॉर्म वहाँ के गाओं के लोगों ने और भक्तों ने जो मानने वाले मानभाव पंतों को उन्होंने खुद प्लाटफॉर्म कच्चे मट्टी का बना के रेडी किया है कितने वर्षों से ये स्टेशन की मांग कर रहे हैं सर आपसे मैं विनंती करूँगे अगर वो स्टेशन हम देते हैं तो पूरे देश के जितने भी भावी भक्त है जो वहाँ पर आते हैं वो उनका लाब ले पाएंगे और उन्हें दिक्कतों का सामना नहीं कर पाएगा इतनी मैं मांग आपके सामने रखती हूं सर मेमो गाड़ी जो नरखेड बनेरा नरखेड जो चलती थी शिराड़ा के लिए और शिराड़ा गाउं है तो मैं सर के माड़ी में से बहुत छोटी-छोटी सी प्रॉबलम है पर MPs को इतना भी राइट्स नहीं है कि वो रेलवे बोर्ड में फॉल अप करके या DRM से फॉल अप करके जो चीज़ें शुरू थी उसे वापस लॉकडाउन के बाद शुरू करना ची उतना राइट्स अगर हम लोगों को मिला कि आप लोग ने फॉल अप किया या आपका एक लेटर मिल गया कि इमीजेटली स्टांट इस वर्क अगर ऐसा भी कुछ होता है तो हम कही ना कहीं काम कर पाएंगे हर चीज में अगर राज्य नहीं करने देगा या केंद्र नहीं करेगा तो हमारा तो कोई भी फॉल अप लिया हुआ चीज कुछ भी इंप्लिमेशन कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा तो मैं आप से मांग करूंगी सर स्टॉपेज के बहुत छोटे-छोटे दिक्कत होते हैं जो पता है कि पांच मिनट अगर दो मिनट स्टॉपेज देते हैं तो आगे की पूरी टाइमिंग चेंज होती है पर जो अर्डिटी स्टॉपेज में थी उसे आपने अगर लॉगडाउन में बंद किया तो उसे प्लीज आप वापस से शुरू कीजे जिससे वहां की यात्रियों को उसका लाब मिल सके अमरावती जबलपूर एक्सप्रेस सर हमारे MP साब बिसेंच साब यहां पर बैठे हुए हमारे धारनी के बाजू के शेतर के MP जो continue सर मैं उसमें continue हम follow up ले रहे हैं कि जबलपूर एक्सप्रेस जो अमरावती से सर it is very important few things more I have to add into this तो बहुत दिनों से हम इसका follow up ले रहे हैं सर जो अमरावती से जबलपूर चलती थी हमने इसे extension मांगा था आगे प्रियागरास तक प्रियागरास लोगडाउन में प्रियागरास तो की नहीं पर जबलपूर भी बंद कर गई मुझे एक बताईए नाकपूर में ये 12 गिंटे हाल्ड करती है सर 12 गिंटे हाल्ड करने के वज़ा अगर ये अमरावती से फिर शुरू करती है तो जितने भी यात्री वहां से अमरावती से जबलपूर जाते थे उनको इस चीज का लाब मिलेगा 12 गिंटे कहीं पर वेश करके उसका समय मुझे लगता है फाइदा देने में मुझे लगता है कहीं न कहीं हम लोगों को लाब दे पाएंगे जो जनरल टिकेट अभी मुझे लगता है कोविड के दौरान बंद की गई है उसे जल्द से जल्द हमने अगर शुरू की तो उसका लाब सभी लोगों को आम जनता को क्योंकि महारास्टर में बस का स्टी का वर्करों का हड़ताल चड़ रहा है रेलवे डिपार्टमेंट से आज उसका टेंड टाइम्स जादा ये सरकार हमारे महारास्टरों को दे रहे तो उसके लिए आपका सर में अभी नंदन करना चाहोंगी कि इतनी अफ़र्ट्स लेके रेलवे डिपार्टमेंट को स्ट्रॉंग बनाने का काम हमारी एक केंद्र सरकार कर रही है सर सिर्फ मैं आपसे विनंथी करूंगी कि ये दोरान लॉकडाउन के दोरान जो टाइम टेबल चेंज हुए है उसे फिर एक बार ध्यान में देते हुए लोगों को जो सुविदा हुए उन तक पहुंचानी चाहिए और जो ट्रेंज में साफ सफ़ाई का सबसे बड़ा मुद्दा है सर उस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है और रेलवे जो DRM के ओफिस है अगर कोई कन्फरमेशन के लिए या कोई चीज के लिए किसी को मेल भेजना है तो वहाँ पर मेल एकसेप करते नहीं है DRM ओफिस में वो कहते हैं आपको फैक्स कीजिए और आज हर ओफिस में फैक्स कहीं उपलब्द नहीं है सर तो वो फैक्स ना मांगते हुए फैक्स मांगते हैं तो उसके लिए दो-दो घंटा सभी को वेट करना पड़ता है और फैक्स करना पड़ता है मैं भुसावर डिविजन से बिलॉंग करते हैं सर हमको DRM ओफिस हुआ ही पड़ता है और यह दिक्कत हम भी सामना इसका करते हैं श्री अनुराग जर्मा जी और मैं आपको सर यह railway budget के लिए आपके पूरे department को और आपके patients को जो positive attitude से आप सभी को receive करते हैं उसके लिए आपका दिल से बहुत-बहुत अभिनंदन करते हैं और we support you definitely sir, thank you